हेलो प्यारे बच्चों, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और आज हम लोग लेखा शास्त्र का सिलेबस आपके लिए देते हैं। जैसा कि आप जानते हो, जो 11th क्लास है, कक्षा 11 है, वह आगे के जितने भी क्लास हैं, चाहे आप बीकॉम करना, चाहे एमकॉम करना, चाहे बीबीए करना, चाहे एमबीए करना, चाहे एमसीए करना, चाहे सीए करना, ये सभी की जड़ होती है, सभी की ये नींव होती है। जितना अच्छा आप 11th को तैयार कर लोगे, आपका आने वाला जो फ्यूचर है उतना ही उज्जवल होगा। ये बात आज गांठ बांध के रख लो। कहानी क्या आगे बनती है जाकर के बच्चों के साथ, 11th में उनको सही टीचर ही नहीं मिल पाता, वो commerce का बेस ही समझ नहीं पाते हैं, और जिसके समझ में बेस नहीं आता है तो आगे फिर वो चल करके कभी तो commerce को कोसते हैं, कभी अपने आप को कोसते हैं, कभी टीचर्स को कोसते हैं, कभी कॉलेज को कोसते हैं। लेकिन सच बात क्या है, सच बात यह है कि जब नीचे का जो बेस है वही कमजोर हो गया तो आगे आने वाला जो समय होता है वो बहुत ज्यादा परेशानियां देता है। तो हमारे चैनल पे बिल्कुल शुरू से बहुत ही अच्छे तरीके से हिंदी मीडियम के लिए हम क्लासेस लेकर के आए हैं, और ये क्लासेस आपको सबसे आगे ले जाने में कहीं ना कहीं जरूर मदद करेंगे। क्लास में अगर फर्स्ट सीट पे, प्रथम नंबर पे अगर आप वास्तव में आना चाहते हो तो थोड़ी मेहनत आपको करनी होगी, और हम तो कर ही रहे। तो आइए, आ, किसी भी विषय में आगे बढ़ने से पहले एक टारगेट फिक्स किया जाता है, एक पॉइंट बनाया जाता है, लक्ष्य बनाया जाता है, और वो सीधा सीधा 11th के लिए अकाउंट्स का ये सिलेबस है। अकाउंट्स का सिलेबस आपने देखा होगा, आ, कहीं ओल्ड तो नहीं देख लिया हो, आ, अगर नया देखा होगा तो अब एनसीईआरटी बेस पे सब लागू है। अब पूरे भारत में जितने भी बच्चे 11वीं में accountancy पढ़ेंगे वो एक सा पढ़ेंगे, जब वो कंपटीशन देंगे तो एक सा कंपटीशन उनका होगा। तो इसलिए हमारे देश में अब एनईपी लागू है। तो आज का ये जो सिलेबस है वो नया सिलेबस है और 2022-23 के लिए है, ओके, एनईपी के अकॉर्डिंग है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के। और जैसा कि इसका नाम लेखा शास्त्र रखा गया है, तो पहले बात मैं बता दूं कि सिलेबस से पहले यह भी कि लेखा शास्त्र का मतलब क्या होता है, हमारी बुक का नाम लेखा शास्त्र क्यों रखा गया है। लेखा शास्त्र दो शब्दों से मिलकर के बना है, लेखा प्लस शास्त्र। लेखा का मतलब क्या होता है, ये जितना भी बिजनेस हो रहा है, जितने भी लेन देन हो रहे हैं, उन सब लेन देनों को अगर आप याद रखना चाहोगे तो याद नहीं रख सकते हो, ओके। और व्यवसाय का हिसाब किताब भी रखना जरूरी है। तो व्यापारिक हिसाब किताब को रखने के लिए जितने भी लेन देन हो रहे हैं उन सबको लिखना होता है, इसी को हम क्या कहते हैं, लेखा कहते हैं। और शास्त्र का मतलब होता है अध्ययन, यानी वो लेखांकन कैसे किया जाए, ओके, खाते कैसे तैयार किए जाएं, कैसे सब कुछ मैनेज किया जाए, कैसे हिसाब किताब पूरा व्यवस्थित रूप से रखा जाए, इसी को हम क्या कहते हैं, लेखा शास्त्र कहते हैं। तो लेखा शास्त्र बच्चों दो शब्दों से मिलकर के बना है, लेखा प्लस शास्त्र। लेखा का मतलब जितने लेन देन हो रहे हैं उनको पहचानना, उनको समझना, मुद्रा में मापना और उनको लिखना।
ये हमारा लेखा होता है, ओके। और शास्त्र का मतलब इन सब में कौन-कौन से नियम कायदे कानून लागू होते हैं, हैं, उन सब का अध्ययन करना लेखा शास्त्र कहलाता है। और वही हम 11th में सीखेंगे, वही हम 12th में सीखेंगे, वही हम आगे, अ, बीकॉम में सीखेंगे, लेकिन सबको स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे, ओके। तो वही चीज कहता हूं कि नीचे का अगर स्टेप कमजोर हो गया तो आगे का ऑलरेडी कमजोर हो जाएगा। लेकिन जिन बच्चों ने हम पर भरोसा किया है, हम उनका भरोसा टूटने नहीं देंगे। जो लोग, आ, हमसे जुड़ना चाहते हैं, ऑफिस का नंबर है nine seven one nine eight triple one zero one, office का नंबर। इंडिया की नंबर 1 क्लासेस आपको हिंदी मीडियम के लिए यही मिलेंगी। अब आइए हम आपको सिलेबस पर ले चलते हैं, और ये जो सिलेबस हम आपके लिए डिस्प्ले पे दिखा रहे हैं, ये सिलेबस अब, आ, केंद्र सरकार के द्वारा जो एनईपी लागू की गई है उसके अकॉर्डिंग है। और आप देख रहे होंगे कि इसमें कहीं पर भी नहीं लिखा कि कौन सा बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, एमपी बोर्ड है, झारखंड बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, गुजरात बोर्ड है, कोई बोर्ड नहीं है। ये पूरे इंडिया का सिलेबस अब ल-, एक जैसा हो चुका है, ओके। और आप देखिए ऊपर लिखा है कक्षा 11 वाणिज्य वर्ग, और नीचे लेखा शास्त्र लिखा हुआ है, और भाग 1 में लिखा हुआ है वित्तीय लेखांकन, और कॉर्नर में, अ, 100 अंक लिखे हुए हैं, यानी 100 अंकों का आपका ये लेखा शास्त्र है। ये दो भागों में बटा हुआ है, भाग एक में वित्तीय लेखांकन और नीचे योग के नीचे लिखा हुआ है भाग दो वित्तीय लेखांकन, ओके। अब इसमें टोटल इकाइयां कितनी हैं, इकाई वाले में देखो पहले नंबर पे एक इकाई लिखा, फिर एक दो करके, आ, इन्होंने दे दिया है, फिर दो इकाई लिखा, फिर एक दो करके दे दिया, तीन इकाई में एक दो करके दे दिया है, ओके। फिर नीचे देखेंगे चार इकाई में इन्होंने ह्रास प्रावधान और संचय करके दिया है, और, आ, भाग दो में जो वित्तीय लेखांकन है उसमें वित्तीय विवरण वन और वित्तीय विवरण टू दे दिया है। लेखांकन के लिए डाटाबेस की संरचना, अ, इकाई छः में है, और डाटाबेस प्रबंधन पद्धति के, अ, प्रयोग द्वारा लेखांकन प्रणाली, ये कंप्यूटराइज्ड लेखांकन की ये बात कर रहे हैं। जो, अ, commerce में तो कठिन शब्द यूज किए होंगे, बुक्स में कठिन शब्द यूज होंगे, लेकिन हम जो, अ, पीडीएफ नोट्स देंगे बहुत ही इजी होंगे, ओके। और जो पीडीएफ नोट्स हैं, अ, वो कई सारी बुक्स से कलेक्ट करके बनाए गए हैं और नया एकदम मसाला बहुत अच्छा है। तो ये जो हमारा पहले पेज पे आपको दिख रहा है ये आपका सिलेबस, अ, मोटे-मोटे में दिया हुआ है, आगे भारांश भी दिया हुआ है। 10 नंबर की पहली इकाई है, दो, दस नंबर की दूसरी इकाई है, तीसरे नंबर पे बैंक समाधान विवरण और तलपट की अशुद्धियों का शोधन 15 नंबर में है। ये जो चैप्टर है, आ, मैं बहुत अच्छे से पढ़ाऊंगा, ओके, बैंक समाधान विवरण के लिए आप घबराइएगा बिल्कुल नहीं। और इसके बाद में हिराबदा, ह्रास प्रावधान और संचय है, ये 20 नंबर में है, ओके। ये डेप्रिसिएशन जरूर आएगा। और ये ह्रास और प्रावधान, अ, प्रावधान और संचय जो है ये थ्योरी के पेपर हैं, ओके। चलिए हम अगले पेज पे चलते हैं, विस्तार से देखते हैं। देखिए इसमें क्या हुआ, ये चैप्टर दिए हुए हैं इकाई एक में, अ, जो आप ऊपर देख रहे हैं विषय सूची जहां लिखा हुआ है वित्तीय लेखांकन, अ, तो यहाँ पर लेखांकन एक परिचय लिखा हुआ है, यहाँ से पहले क्लास, ये सब इतने क्लास ही बने हुए होंगे जो ऊपर से ही आए हुए हैं, ओके। और इनके लिए विस्तृत रूप से हम समझाते हुए चलेंगे। तो लेखांकन का अर्थ है, लेखांकन सूचना के स्रोत के रूप में है, ओके। फिर लेखांकन की भूमिका है, पारिभाषिक शब्द हैं, लेखांकन के सैद्धांतिक आधार हैं। ये आपको भले ही चाहे पढ़ने में अभी कितने टफ लग रहे हो, लेकिन जब हम पढ़ाएंगे तो ये बहुत ईजी आपको लगेगा। इकाई दो पे चलते हैं, लेन देनों का अभिलेखन यहाँ पर जो लिखा हुआ है बेटा, इसमें प्रारंभिक लेखे की पुस्तकें हैं, खाता बही है, रोजनामचे में खतौनी है, रोकड़ बही है, क्रय पुस्तक, विक्रय पुस्तक, विक्रय वापसी पुस्तक, मुख्य रोजनामचा और खातों का संतुलन, ये सारे न्यूमेरिकल्स वाले पोर्शन हैं जो चुटकियों में आपके समझ में आ जाएंगे, मैं समझाऊंगा आपके लिए। इकाई नंबर तीन पे बैंक समाधान विवरण है और अगले चलते हैं इकाई चार में, जिसमें ह्रास प्रावधान और संचय है। ह्रास और ह्रास से संबंधित ये जो पॉइंट्स दिए हुए हैं, इतने पॉइंट्स को आपको तैयार करना है, क्योंकि अब सीबीएसई बोर्ड जैसा सिलेबस ये भी हो गया, जैसे सीबीएसई में पहले होता था कि सिर्फ आपको इतना ही तैयार करना है, इसी में से सब कुछ आएगा, तो वो अब यहाँ पर भी है, हिंदी बोर्ड में भी है। और इसके बाद में भाग दो पे चलते हैं, जहां लिखा है वित्तीय विवरण वन, पणधारी एवं उनकी सूचना आवश्यकता। अब ये जो पणधारी की बात कर रही है आपने आज तक सुना ही नहीं होगा, ओके। पूंजी और आगम के मध्य भेद, अब ये पूंजी और आगम क्या चीज़ होती है ये भी आपके लिए नए नए शब्द होंगे, घबराइएगा बिल्कुल नहीं। व्यापार में लगा हुआ धन पूंजी कहलाता है, जितना पूंजी लगाने से जो पैसा आता है उसको हम आगम कहते हैं, रिवेन्यू अंग्रेजी में इसको बोलते हैं। वित्तीय विवरण है फाइनेंशियल स्टेटमेंट जिसको हम कहते हैं, व्यापारिक एवं लाभानी खाता, ये फाइनल अकाउंट्स है, जिन बच्चों ने हाई स्कूल में पढ़ा होगा ये थोड़ा सा पोर्शन उनका पड़ा हुआ आएगा यहाँ पर। और वित्तीय विवरण टू में समायोजन की आवश्यकता, अंतिम स्टॉक, बकाया व्यय, पूर्वदत्त व्यय, उपार्जित, अग्रिम प्राप्त, ये थोड़ा सा आपका पड़ा हुआ हो सकता है। अब इकाई छः पे चलेंगे तो लिखा हुआ है लेखांकन के लिए डेटाबेस की संरचना, ये पंद्रह अंक में आना है। अब यहाँ पर लेखांकन के लिए डाटाबेस का प्रारूप तैयार करना, डाटाबेस तकनीकी, लेखांकन डाटाबेस के उदाहरण, संबंध परक डाटा, ये आप अगर इस तरह से अपना टाइम अगर बर्बाद करोगे तो भले ही आपको परेशानी हो, लेकिन अगर आप अभी से लग जाते हो तो मेरा पूरा भरोसा आप मानिए। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं कुछ क्लासेस डालूंगा और आपकी जो तैयारी है पूरी बड़ी जिम्मेदारी के साथ में मैं पूरी कराऊंगा। तो जो लोग हमसे जुड़ना चाहते हैं तुरंत ऑफिस में संपर्क कर सकते हैं। और यूट्यूब पे पूरा जो कोर्स है वो अच्छे से आ, नहीं हो पाता है, लेकिन आ, बहुत ही कम फीस में, आ, शुरू में तो 50% डिस्काउंट भी रहेगा, बहुत कम फीस रखी हुई है। उस फीस में आपको accountancy, यही लेखाशास्त्र और बिजनेस स्टडी दोनों के लिए हम यहाँ पर कराएंगे। साथ में मौका मिलेगा तो इकोनॉमिक्स है, बैंकिंग है, उसके लिए भी हम पूरा कराने का प्रयास करेंगे। तो जो लोग जुड़ना चाहते हैं उनका स्वागत है, और जो लोग सिर्फ अपना आ, केवल आ, ये सोचते हैं कि नहीं मैं कर लूँगा, तो उनके लिए बहुत बहुत बधाई। और जो लोग और कहीं जुड़ना चाहते हो उनसे हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो भरोसा हम पर करते हैं आ, उनका हम भरोसा टूटने नहीं देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।